हेलो एवरीवन, 11 मई 2021 के The Indian Express के EditorialAnalysis और आइडिया पेज को हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे कौन से ऐसे आर्टिकल हैं जो हमारे लिए डिस्कशन के लायक हैं, यानी कि जिन्हें हम डिस्कस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो आर्टिकल है वो प्लीज़ don't deny. इसमें जो आंकड़े दिए गए हैं इस समय कोविड के, जो कोविड पेंडेमिक चल रहा है उसमें जो सरकारी आंकड़े हैं और जो प्राइवेट आंकड़े हैं उसमें जो अंतर है उसके बारे में बताया गया है। और उसके बाद जो जिस तरीके से अब जो महामारी है वो ग्रामीण इलाकों में भी पहुंच चुकी है और वहाँ किन किन दिक्कतों का सामना हो रहा है और किस तरीके से ये और घातक होता जा रहा है, इस बारे में ये आर्टिकल है जिसे हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद दूसरा आर्टिकल है हमारा कि अ गाइडिंग फोर्स। इसमें जो सुप्रीम कोर्ट द्वारा एक बारह मेंबर का, एक बारह मेंबर्स की जो कमेटी बनाई गई है, जो इस समय ऑक्सीजन की कमी है, इन सब से जो देश जिस तरीके से जूझ रहा है उसको किस तरीके से दूर किया जाए, ऑक्सीजन की सप्लाई कैसे हो, कैसे वैक्सीनेशन किया जाए, किस तरीके से लोगों में जो भय है उसे ख़त्म किया जाए, किस तरीके से जो बेड की कमियां हैं अस्पतालों में उसे दूर किया जाए, इन सभी बातों का इस आर्टिकल में जिक्र किया गया है। इसे भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो है असम में जो नए हमारे हिमंत बिस्वा शर्मा जो नए मुख्यमंत्री बने हैं, यानी ये पॉलिटिकल आर्टिकल है, इसे हम डिस्कस नहीं करेंगे। उसके बाद ये बंगाल की राजनीति पर है, कई बार न्यूज़ में भी आप देख चुके हैं। इससे पहले दैनिक जागरण का जो डिस्कशन होता है उसमें आज भी ये टॉपिक डिस्कस हुआ है, तो इसे हम डिस्कस नहीं करेंगे। उसके बाद हम आइडिया पेज पर आते हैं। आइडिया पेज पर हम देखेंगे कि द मिडल ईस्ट रेस्ट, यानी कि जिस तरीके से अफगानिस्तान से अमेरिका सैनिक, अमेरिकी सैनिकों की वापसी हो रही है और अमेरिका का जो प्रभुत्व है, अमेरिका की जो दखल अंदाजी है, अमेरिका जो जिस तरीके से मिडरेटिंग कर सकता है भारत और पाकिस्तान के बीच या और देशों से उसके जो संबंध हैं, वो सभी इस आर्टिकल में बताया गया है। और ये भी बताया गया है कि आतंकवाद को लेकर अमेरिका की क्या रणनीति है, भारत इसमें किस तरीके से रोल कर सकता है, पाकिस्तान के साथ भारत के संबंध आगे किस तरीके से रहेंगे, ये सब कुछ आपको इस आर्टिकल में पढ़ने को मिलेगा, इसे हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद है कि dear members of BJP, political article है, यहाँ पर आपने जब पार्टी का नाम देख लिया इसलिए इसे हम डिस्कस नहीं करेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो कर्नाटका की राजनीति से है, इसे भी हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो जो पहला आर्टिकल है हमारा जिसे हम डिस्कस कर रहे हैं वो है प्लीज़ don't deny. देखिए इस आर्टिकल में ही बताया गया है कि जिस तरीके से ये जो दूसरी लहर आई है, पेंडेमिक जो दूसरी लहर आई है वो किस तरीके से फैल रही है पूरे देश में, ख़ास तौर पर रूरल एरिया में, वो वाकई में काफ़ी डराने वाली चीज़ है। अगर हम एक रिपोर्ट की बात करें जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की है, तो उससे ये पता चलता है कि जो 48.5% जो इस समय आप कह सकते हैं कि केसेस हैं वो रूरल डिस्ट्रिक्ट से हैं। और जो नंबर जो मरने वालों की संख्या है वो दिसंबर सितंबर 2020 के बाद से अभी तक सबसे पीक पर है। और ये सब कुछ अब जो है वो रूरल इंडिया में, यानी कि अब लार्ज नंबर पर रूरल इंडिया में फैल चुका है, ग्रामीण इलाकों में फैल चुका है। अगर हम कोविड केसेस की बात करें तो जो रिपोर्टिंग हो रही है वो काफ़ी आप कह सकते हैं कि दो तरफा हो रही है, टेस्टिंग फैसिलिटीज़ नहीं है, इसलिए काफ़ी केसेस कम भी आ रहे हैं क्योंकि टेस्टिंग की पूरी सुविधा नहीं हो रही है। मिसमैच बिटवीन ऑफिशियल डेथ, यानी कि जो सरकारी आंकड़े हैं और जो वास्तविक आंकड़े हैं उसमें काफ़ी अंतर देखने को मिल रहा है, क्योंकि सरकारी आंकड़े आप जानते हैं हमेशा कम दिए जाते हैं, गलत दिए जाते हैं। गवर्नमेंट इसमें वो रोल पैदा नहीं कर पा रही है जो अभी तक उसे करना चाहिए था, अपना सही रोल निभा नहीं पा रही है। इस समय जो क्राइसिस है उसमें कुछ सुझाव की कमी है, सीरियस सीरियस नहीं है वो। मीडिया जो का रोल जो होना चाहिए वो मीडिया भी ठीक तरीके से रोल पैदा नहीं कर रहा है, अपना रोल नहीं निभा रहा है। ये सब बातें इसमें बताई गई हैं। अब जब हम सेकंड पैराग्राफ में आते हैं तो ये दिखा रहा है कि जो लास्ट ईयर का जो हमारा पेंडेमिक था वो चार महीने में वायरस को हम लोगों ने किस तरीके से कंट्रोल किया था, गाँव में जाने से हमने उसके उसके पाँव जो है वो गाँव में पसारने से रोके थे, उसे हमने किस तरीके से लॉकडाउन के माध्यम से रोका था और लोगों ने भी उसमें सतर्कता दिखाई थी। काफ़ी कुछ मेडिकल फैसिलिटीज़ रूरल एरिया में उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए, तो इसलिए भी सबसे ज़्यादा डर है, हेल्थ सेंटर की कमी है। रूरल गवर्नमेंट हॉस्पिटल आप जानते हैं किस तरीके से है। महाराष्ट्र में एक आंकड़ा दिया गया है कि महाराष्ट्र में प्रति दस हज़ार पर सिर्फ दो बेड हैं। आप सोच सकते हैं कि स्थिति कितनी भयावह है कि दस हज़ार लोगों पर सिर्फ दो बेड हैं। ये यही हाल लगभग और भी राज्यों का है, चाहे वो यूपी हो, उड़ीसा हो, कर्नाटक हो, हर देश में, हर राज्य में यही हाल है। उसके बाद अगर हम देश की बात करें, जिस तरीके से हेल्थ केयर इंश्योरेंस प्रोग्राम चलाए गए हैं, जैसे आयुष्मान भारत और और भी चलाए गए हैं, लेकिन उसमें कहीं पर भी ऑक्सीजन सिलेंडर की उपलब्धता की, की कमी है, यानी कि इतने अभियान चलाए जा रहे हैं उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं सरकार इसमें पूरी तरीके से विफल दिखाई दे रही है। आगे आर्टिकल में बताया गया है कि विश्व दुनिया के अधिकांश हिस्सों में आधिकारिक रिकॉर्ड केवल पुष्टि किए गए मामलों के ही आते हैं, ना कि वास्तविक। यानी कि आप समझ सकते हैं कि जो वास्तविक आंकड़े हैं वो कहीं ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि कई लोग हल्के या कोई लक्षण प्रदर्शित नहीं करते हैं लेकिन तब भी उनकी मृत्यु हो रही है। लेकिन भारत में इस मामले को व्यापक स्तर पर रेखांकित किया गया है। यहाँ तक कि पूर्व कोविड के समय में रोग का बोझ नहीं, जो नहीं गिने गए थे, उसकी उन सब कमियों को अब दूर करने की कोशिश की जा रही है। गाँवों में मौत हुई है, उसकी बड़ी संख्या में जो ग्रामीण इलाकों में मौतें हुई हैं उसमें चिकित्सा की कमी सबसे ज़्यादा सामने आई है। डेटा पूरे नहीं आ पाए हैं और इसमें जो आप कह सकते हैं कि अभी और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। वो भारत सरकार इसमें लगी हुई है, लेकिन फिर भी अभी इसमें बहुत सी ऐसी कमियाँ हैं, ऐसी केसेस हैं जो पूरा करने की ज़रूरत है। महाराष्ट्र कुछ हद तक और केरल ने मजबूत आंकड़ों की क्षमता को पहचाना है और अन्य राज्यों के मामले में वो सही आंकड़े अभी फ़िलहाल में दे रहे हैं। हर सरकार को इस बात का एहसास और अंतर करना चाहिए कि वह लोगों के द्वारा चुने गए हैं और यही समय है जब वो लोगों के लिए कुछ कर सकते हैं। और इस समय जिस तरीके से कोविड महामारी बढ़ रही है, उसमें इकोनॉमी की चिंता ना करते हुए लोगों की जान बचाया जाना सबसे प्राथमिकता होनी चाहिए। नेक्स्ट आर्टिकल है अ गाइडिंग फोर्स। देखिए, इस आर्टिकल में बताया गया है कि जिस तरीके से कोरोना जो कोविड नाइन्टीन है, उसमें ऑक्सीजन की कमी और मिसमैनेजमेंट जो इंडिया में देखने को मिल रहा है, उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने एक बारह सदस्यीय नेशनल टास्क फोर्स यानी कि एन टी एन टी एफ का गठन किया है और इसमें central government allocation of medical oxygen to the state यानी कई बातों का ध्यान रखा गया है और task force will be work with senior official यानी नीति आयोग के वरिष्ठ अधिकारी इसमें शामिल किए गए हैं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अधिकारी शामिल किए गए हैं, department of promotion of industry and internal trade जैसे संस्थान के लोग भी इसमें शामिल किए गए हैं, all India institute of medical science के लोग इसमें शामिल किए गए हैं, ऐसे ही director general of health service जैसे उच्च अधिकारियों को इस समिति में शामिल किया गया है। सुप्रीम कोर्ट का जो ये टास्क फोर्स करने का जो मकसद है वो इस समय जिस तरीके से ऑक्सीजन की कमी, किल्लत, लोगों की जो मृत्यु हो रही है, इन सब की कमी को दूर करने के लिए एक टास्क फोर्स गठित किया गया है। और सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी आदेश दिया है कि टास्क फोर्स अपने काम में सहायता करने के लिए विशेष क्षेत्रों या क्षेत्रों पर अधिक उपसमूह का गठन कर सकती है, यानी कि वो और भी ग्रुप बना सकती है या भी विचार कर सकती है यदि उचित हो तो। महत्वपूर्ण देखभाल जैसे क्षेत्र में सरकार के भीतर और बाहर दोनों तरह के विशेषज्ञों की सहायता इसमें ली जा सकती है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट इसमें काफ़ी अच्छा रोल निभा रहा है, आगे इसमें क्या रोल होता है ये भी समय बताएगा। यह आशा की जाती है कि नेशनल टास्क फोर्स यानी कि एनटीएफ की स्थापना से निर्णयकर्ताओं को मदद मिलेगी, उन्हें कई चैलेंजेस को सामना करने में मदद मिलेगी, वो निर्णय ले सकेंगे। बारह बिंदुओं को इसमें रखा गया है महत्वपूर्ण तौर पर कि ऑक्सीजन की आपूर्ति पहले पाँच बिंदुओं जो हैं उसमें ऑक्सीजन की आपूर्ति पर सबसे ज़्यादा ध्यान केंद्रित किया गया है। इसमें राज्यों को ऑक्सीजन के आवंटन की कार्यप्रणाली तय करना, ऑडिट करना, यानी कि ऑक्सीजन आपूर्ति, वितरण और उसका उपयोग किस तरीके से हो रहा है इसका ऑडिट करना और सुविधा शामिल है। प्रत्येक राज्य और यूटीएस के भीतर उपसमूहों द्वारा टास्क फोर्स आवश्यक दवाओं और दवाओं की लाभकारी क्षमताओं को सुनिश्चित करेगी। ये ये भी इस पांच बिंदुओं में जो शुरुआती बिंदु है उसमें रखा गया है, आवश्यक समीक्षा में रखा गया है। एनटीएफ के जो शेष छः जो आदेश हैं उसमें व्यापक महामारी संबंधित तैयारियों, पुनर्आकलन के उद्देश्य जिसमें वर्तमान और भविष्य की आपात स्थितियों के लिए तैयार रहना सुनिश्चित किया गया है। इसमें क्या-क्या सुधार हो सकते हैं ये अपनाने की बात कही गई है। प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिक क्षेत्र को किस तरीके से इसमें शामिल किया जा सकता है, प्रशिक्षित डॉक्टर, नर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की उपलब्धता किस तरीके से बढ़ाई जा सकती है, किस तरीके से लोगों से सुझाव मांगे जा सकते हैं, ये सब बातें इसमें बताई गई हैं। इसमें आगे बताया गया है कि टास्क फोर्स के गठन के लिए सुप्रीम कोर्ट का आदेश अत्यधिक महत्वपूर्ण है, यह देखते हुए कि भारत में जो दूसरी लहर फैल रही है उसको किस तरीके से रोका जाए या उस नियंत्रित किया जाए और निर्णय लिया जाए, और जो तीसरी लहर आने वाली है उसको पहले से ही उसकी तैयारी किस तरीके से की जा सके। अगर हम shortage of medical oxygen in the COVID nineteen response, जो रिफिलिंग की भी समस्या आ रही है, जो आपने देखा होगा कि लोग लंबी लंबी कतारें लेकर सिलेंडर लेकर लगे रहते हैं, तब भी उनके सिलेंडर नहीं भर पा रहे हैं, उन्हें किस तरीके की दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, ये सब इस समय सबसे ज़्यादा आप कह सकते हैं कि समस्या है। और उसके बाद ये बताया गया है कि तमिलनाडु ने सबसे पहले मेडिकल सप्लाई कॉरपोरेशन की स्थापना की थी उन्नीस सौ चौरानवे में, और इसने काफ़ी अच्छे रिजल्ट भी दिए थे क्योंकि इसका मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा था और ये सबसे पहला स्टेट था। उसके कुछ समय बाद ही कई राज्यों ने इस तरीके के मेडिकल सप्लाई कॉरपोरेशन बनाए, लेकिन वो उस तरीके से कार्य नहीं कर पाए जिस तरीके से उनसे उम्मीद लगाई गई थी। आगे आने वाले समय में भी और भी कई तरीके अपनाए गए, लेकिन हर तरह से जो हमारी व्यवस्था है वो इसमें पूरी तरीके से विफल रही और 30 से 40 प्रतिशत ही इन योजनाओं का क्रियान्वयन हो सका हेल्थ सेक्टर में। अब अगर हम एनटीएफ के कार्य प्रणाली की बात करें तो एनटीएफ जो है वो का, उसके पास काफ़ी चैलेंजिंग इस समय माहौल है कि उन्हें उन तरीके के क्वालिफिकेशन वाले लोगों को अपने में शामिल करना होगा जो उस क्षेत्र में महारत हासिल करते हों, जैसे ऑक्सीजन की कमी से संबंधित या ऑक्सीजन से संबंधित लोगों को, उन लोगों को शामिल किया जाए जिनको इनकी जानकारी हो, किस तरीके से इस पेंडेमिक से निपटा जाए, आंकड़े उनके सामने हो, या फिर वो इस तरीके में सक्षम हो कि वो कहीं पर भी उपलब्ध हो इन सब की कमी को पूरा करने के लिए। हालाँकि नीति आयोग इसमें काफ़ी हद तक कार्य कर सकता है और कर भी रहा है, लेकिन जिस तरीके से इस समय चिकित्सा प्रणालियों की चुनौतियाँ हैं, बाकी देश भी भारत की मदद के लिए आ रहे हैं, चाहे वो फ्रांस हो, अमेरिका हो, रूस हो, जापान, चीन, पाकिस्तान तक ऑक्सीजन देने की बात कर रहा है, तो इस समय भारत को इन सब राष्ट्रों से मदद लेनी ही पड़ेगी। टास्क फोर्स किस हद तक सफल होता है इस कार्य को करने में, ये अभी आने वाले समय में पता चल जाएगा, क्योंकि पब्लिक हेल्थ को सही करना इस समय सबसे चैलेंजिंग टास्क है इस समिति के लिए। बारह सदस्यीय समिति है और इंडिया जिस तरह से इस बीमारी से जूझ रहा है, अगर तीसरी लहर आई तो इंडिया को पहले से या तो तैयारी करनी होगी, अगर इंडिया पूरी तरीके से तैयारी नहीं कर पाया तो हालात काफ़ी भयावह होंगे। नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा आइडिया पेज से कि द मिडिल ईस्ट रिसेट। इस आर्टिकल में जो बताया गया है वो ये बताया गया है कि आखिरकार अमेरिका की सेनाएँ अफ़गानिस्तान से वापस होने लगी हैं और जो अफ़गानिस्तान से वापस होने लगी हैं, अमेरिका मध्य पूर्व से दूर इंडो पैसिफिक क्षेत्र में चला गया है। इस क्षेत्र में विदेशी जो आप कह सकते हैं कि गणित को फिर से बनाने के लिए अमेरिका को काफ़ी हद तक आगे आना होगा, चूँकि यह आधी सदी पूर्व ग्रेट ग्रेटर मध्य पूर्व में प्रमुख बाहरी के रूप में ब्रिटेन की जगह ले चुका है और वो अब अमेरिका जो है वो इसकी धुरी बन चुका है, जिसके चारों ओर क्षेत्रीय राजनीति चलती है। यूरोप की पुरानी औपनिवेशिक शक्तियाँ इस क्षेत्र में अमेरिकी नेतृत्व के लिए अस्थायी हैं। इसके विपरीत रूस और चीन ने अमेरिकी प्रभुत्व को छीनने की कोशिश की है। कई क्षेत्रीय अभिनेताओं ने अमेरिका के साथ महत्वाकांक्षी और पड़ोसियों के खिलाफ खुद को सुरक्षित करने के लिए गठबंधन की भी मांग करी है और इसमें नए-नए लोग भी जुड़ते जा रहे हैं। इंडिया और भारत और पाकिस्तान अधिकांश अन्य क्षेत्रीय एक्टर और शक्तियों की तरह लंबे समय से ये मानते हैं कि मध्य पूर्व अमेरिका इसमें हमारे बीच में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। दिल्ली और रावलपिंडी दोनों को अब मध्य पूर्व की कल्पना करनी चाहिए, जो अमेरिका द्वारा सूक्ष्म रूप से प्रतिबंधित है। भारत इजराइल की सुरक्षा, तेल की आपूर्ति सुनिश्चित करना, अन्य शक्तियों के साथ कार्य करना, क्षेत्रीय शांति बनाना, लोकतंत्र को बढ़ावा देना और आतंकवाद पर लगाम लगाना अन्य बड़े पैमानों पर अमेरिकी सैन्य राजनीति के और क्षेत्र में राजनीतिक निवेश की मांग करने कारक नहीं है। मध्य पूर्व में महँगा और लंबे समय तक सैन्य अंतर के बाद वाशिंगटन ने यह देखना शुरू कर दिया कि इस क्षेत्र में सदियों पुराने जो संघर्ष है उसे ठीक नहीं किया जा सकता। इसे भी अधिक महत्वपूर्ण यह है कि अमेरिका के पास अब अन्य जरूरी प्राथमिकताएँ हैं, जैसे कि मुखर चीन से चुनौती।
जैसा कि अमेरिका ने मध्य पूर्व से वापस कदम रखा है, ज़्यादातर क्षेत्रीय नेताओं को या तो बदलाव की ज़रूरत है या नए नए संरक्षक या अपने पड़ोसियों के साथ तनाव कम करना। हालाँकि चीन और रूस की क्षेत्रीय महत्वाकांक्षाएँ हैं, लेकिन दोनों ने ही इस दोनों में से किसी ने भी मध्य पूर्व में अमेरिका को लाने की उस तरह की रणनीति नहीं दिखाई है। यानी कि देखिए अमेरिका, सॉरी, चीन और रूस दोनों विस्तारवादी नीति चाहते हैं और उसके तहत कार्य भी करते हैं, लेकिन अमेरिका जो मध्य पूर्व क्षेत्र में अपनी पकड़ को मजबूत बनाए हैं, इसको देखते हुए ये दोनों इस क्षेत्र में कार्य नहीं कर पा रहे हैं। जैसे ही जैसे ही अमेरिका ने पूर्व से मध्य की ओर कदम बढ़ाया, अधिकांश क्षेत्रीय नेताओं या तो परिवर्तन की आवश्यकता के साथ उनके सा, उनके साथ होते दिखे या फिर रणनीतिक रूप से अमेरिका के साथ इस अमेरिका के साथ वो दिखे हैं। तो तुर्की ने अनुमान लगाया है कि जो इकोनॉमी का जो है वो असर, वो राष्ट्रपति जो तैयब एर्दोगन हैं, उन्होंने महत्वाकांक्षी क्षेत्रीय पोल रोकने की कोशिश की। Islamic world to visit to Islamic leadership के उन्होंने कई उदाहरण पेश किए और उन्होंने ये कोशिश करी कि किस तरीके से अमेरिका की शक्ति को बढ़ने से रोका जाए। सभी क्षेत्रों के अगर हम इसमें बात करें, सभी क्षेत्रों में अमेरिका जो भारत के साथ संबंध स्थापित करने की कोशिश कर रहा है, वो भी कई घटनाक्रमों को छोड़ दिया जाए, जैसे तुर्की को छोड़कर और भी देश भारत के साथ अच्छे संबंध बनाने के लिए उत्सुक हैं और अमेरिका भी इसमें काफ़ी पहल कर रहा है। चीन के साथ भारत के संबंध उतने फ़िलहाल में अच्छे नहीं रहे हैं कुछ वर्षों में, दो तीन वर्षों में। पाकिस्तान से आपको पता ही है कि भारत के संबंध कैसे चलते हैं। तुर्की को छोड़कर, यानी दिल्ली के तहत भारत में आने वाली सभी प्रकार की क्षेत्रीय और जो मतलब संबंध हैं या फिर आप कह सकते हैं और देशों के जो संबंध हैं, वो कश्मीर के मुद्दे पर भी साफ दिखते हैं। तुर्की ने भले ही बयान दिया था कि कश्मीर में जो धारा 370 हटाई गई है वो उचित नहीं है, लेकिन भारत के सख्त प्रतिरोध के बाद उसे अपने पाँव को पीछे ढकेलना पड़ा था। आगे आर्टिकल में बताया गया है, इसमें यह बताया गया है कि यद्यपि जो पाकिस्तान है मध्य पूर्व की ओर अपनी नीतियों को फिर से बनाने के लिए संघर्ष कर रहा है, इजराइल के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने के लिए राजतंत्र का विरोध भी कर रहे हैं और मान्यता यहूदी राज्य के साथ अपने संबंध बनाने के लिए पाकिस्तान हर क्षेत्र में इजराइल के साथ सहयोग करने को तैयार है। वो ये चाहता है कि 370 जो हटाया गया है उसमें इजराइल पाकिस्तान का सपोर्ट करे। हालाँकि जब से यानी कि तीन साल पहले जब सत्ता में आए थे इमरान खान तो तुर्की और मलेशिया के साथ एक नए इस्लामिक ब्लॉक के निर्माण के लिए ओएस की परियोजना का उन्होंने अनावरण किया था। उनके विदेशी विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी को सार्वजनिक रूप से जम्मू और कश्मीर में भारत के संवैधानिक परिवर्तनों के खिलाफ रैली नहीं करने के लिए सऊदी नेतृत्व वाले इस्लामिक सहयोग संगठन का दर्जा दिया गया था। सऊदी अरब और अमीरात को भारत के गहरे आर्थिक निर्भरता के बारे में अपने अरब खाड़ी दोस्तों के इस्लामाबाद को अपने ऋणों पर कॉल करने की जल्दी थी। अबू धाबी ने संयुक्त अरब अमीरात में पाकिस्तान के श्रम निर्यात पर भी शिकंजा कस दिया। तब से पाक सेना प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा ने खाड़ी देशों के साथ पाकिस्तान के संबंधों को सुधारने के लिए कई काम किए हैं। बाजवा के प्रयास का समापन पिछले यानी कि सप्ताह इमरान खान की सऊदी अरब यात्रा में हुआ। अगर पाकिस्तान में धार्मिक विचारधारा वाले लोगों को भारत की कश्मीर की अगर निंदा करनी है, उम्मीद की जाती है कि सऊदी अरब भी निंदा करेगा तो वो गहरी बात नहीं कर पाते हैं। सऊदी और पाक के संयुक्त बयान में कश्मीर सहित कई मुद्दों पर भारत और पाकिस्तान के बीच बात का समर्थन किया गया। यानी सऊदी अरब ये कह रहा है कि अगर भारत और पाकिस्तान चाहे तो वो कश्मीर के मुद्दे पर मध्यस्थता कर सकता है। लेकिन अब भारत ने इसमें हर बार सलाह दी है सऊदी अरब को भी और भी देशों को कि ये उनका आंतरिक मामला है और भारत किसी भी दूसरे देश का इसमें हस्तक्षेप स्वीकार नहीं करेगा। इस बीच अफगानिस्तान से अमेरिका की वापसी उपमहाद्वीप के लिए बड़ी चुनौती है। दिल्ली और रावलपिंडी बहुत अलग अलग कारणों से भी अमेरिका को हमेशा के लिए इस पे अफगानिस्तान में देखना पसंद नहीं करेंगे। दिल्ली के लिए अमेरिका सैन्य उपस्थिति ने चरमपंथी ताकतों पर नियंत्रण रखा होगा और अफगानिस्तान में एक भारतीय भूमिका के लिए अनुकूल परिस्थितियों का निर्माण किया था। रावलपिंडी के लिए अफगानिस्तान में अमेरिकी सैन्य उपस्थिति, भौगोलिक पहुँच और परिचालन आप कह सकते हैं कि अमेरिका को पूरी तरह से पाकिस्तान पर निर्भर रखती है कि यह निर्भरता भारत के खिलाफ लामबंद हो सकती है। लेकिन अमेरिका अफगानिस्तान छोड़ रहा है, भारत और पाकिस्तान को इसके साथ जो काबुल में तालिबान की सत्ता में वापसी और क्षेत्र भर में हिंसक धार्मिक चरमपंथ को बढ़ावा देना इसमें शामिल है, होगा जब अमेरिका इससे हटता है तो। क्षेत्र में तालिबान और अन्य चरमपंथी ताकतों के बीच सीमा पार संबंधों की संभावना एक चुनौती है दोनों देशों के लिए, भारत और पाकिस्तान के लिए, जो दक्षिण एशियाई राज्यों को जल्द से जल्द सामना करना होगा। अफगानिस्तान में हिंसा के बढ़ते स्तर और पिछले हफ्ते मालदीव के राष्ट्रपति रहे मोहम्मद नशीद पर हमले आतंकवाद के साथ दक्षिण एशिया की राष्ट्रीय चुनौतियों को रेखांकित करता है। जब तक दक्षिण एशियाई राज्य उपद्रव और आतंकवाद का मुकाबला करने में सहयोग नहीं करेंगे, तब तक उनमें से हर एक कमजोर होता जाएगा।
तो ये आज का EditorialAnalysis और आइडिया पेज था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।